हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 8 April 2024 और आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 8 April 2024 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 7 अप्रैल। तो अभी हाल ही में 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया है। हर साल 7 अप्रैल को दुनिया भर में विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। यह दिन WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा सेहत के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए तय किया गया है। यह दिन लोगों को यह याद दिलाने के लिए मनाया जाता है कि हमारे स्वास्थ्य का कितना महत्वपूर्ण है और हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। और प्रत्येक वर्ष इस दिन विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी कहाँ शुरू की गई थी? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी आईआईटी बॉम्बे। तो कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी ये आईआईटी बॉम्बे में शुरू की गई थी। भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आईआईटी बॉम्बे में कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू पहली घरेलू जीन थेरेपी का शुभारंभ किया है। इसे कार टी सेल थेरेपी कहा जाता है और भारत की पहली CAR T cell therapy IIT Bombay और टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल के सहयोग से विकसित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीआरडीओ द्वारा किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए अग्नि प्राइम। तो अभी हाल ही में डीआरडीओ द्वारा बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण किया गया है। स्ट्रेटेजिक फोर्स कमांड यानी एसएफसी ने defence research and development organisation के साथ मिलकर अप्रैल 2023 को उड़ीसा के तट पर डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप से नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। और अग्नि प्राइम सतह से सतह पर मार करने वाली दो चरणों वाली मिसाइल है। अब बात करें डीआरडीओ की, इसका पूरा नाम है defence research and development organisation. स्थापना हुई थी डीआरडीओ की उन्नीस सौ अट्ठावन में। मुख्यालय नई दिल्ली में है और अध्यक्ष हैं समीर वी कामत।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के कृत्रिम सूर्य के स्टार ने 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस का तापमान प्राप्त किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, दक्षिण कोरिया। तो अभी हाल ही में दक्षिण कोरिया देश के कृत्रिम सूर्य के स्टार ने 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस का तापमान प्राप्त किया है। दक्षिण कोरिया के कृत्रिम सूर्य के स्टार ने 100 मिलियन सेंटीग्रेड का तापमान प्राप्त किया, जिसका नाम है के स्टार। के स्टार दक्षिण कोरिया में एक परमाणु संलयन रिएक्टर है, जिसे अक्सर कृत्रिम सूर्य के रूप में जाना जाता है। परमाणु संलयन प्रक्रिया ही सूर्य और सितारों को शक्ति प्रदान करती है। के स्टार ने 48 सेकंड तक 100 मिलियन डिग्री सेल्सियस का तापमान बनाए रखा, जो इसके पिछले रिकॉर्ड 30 सेकंड को तोड़ता है। और नोट को अगर हम देखें तो चीन के नाम 7 मिनट तक कृत्रिम सूर्य का तापमान बनाए रखने का रिकॉर्ड है। दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल, मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वॉन और राष्ट्रपति वहाँ के यून सुक योल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जापान देश ने किस देश के पर्यटकों के लिए ई वीज़ा की शुरुआत की? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, भारत। तो अभी हाल ही में जापान ने अपने देश भारत के पर्यटकों के लिए ई वीज़ा की शुरुआत की है। जापान ने भारतीयों के लिए ई वीज़ा लॉन्च किया है, जो वीएफएस ग्लोबल के माध्यम से आवेदन करके भौतिक वीज़ा स्टिकर के बिना पर्यटन के लिए 90 दिनों के प्रवास को सक्षम बनाता है। आवेदकों को एक इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा प्राप्त होता है और इसे उन्हें हवाई अड्डे के चेक इन पर बारकोड के साथ एक डिजिटल वीज़ा जारी करने का नोटिस दिखाना होगा। और हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 के अनुसार भारत पासपोर्ट रैंकिंग बासठ देशों तक पहुंच के साथ पिचासीवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जुआन विसेंट पेरेज मोरा का 114 वर्ष की आयु में निधन हो गया? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, वेनेजुएला। तो वेनेजुएला देश में दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जुआन विसेंट पेरेज मोरा का, जिनकी उम्र थी 114 वर्ष, इतनी आयु में उनका निधन हो गया। जुआन विसेंट पेरेज वेनेजुएला के एक व्यक्ति थे। उनका जन्म 27 मई 1909 को एल कोबरे नामक कस्बे में हुआ था और फरवरी 2022 में जब पेरेज 112 वर्ष और दो सौ तिरपन दिन के थे, तब गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड से आधिकारिक तौर पर इन्हें दुनिया में सबसे उम्रदराज व्यक्ति घोषित किया था। अब दुनिया के सबसे बुजुर्ग आदमी का खिताब जापान के।
मिलने की उम्मीद है। वेनेजुएला की राजधानी है कराकस, मुद्रा है वेनेजुएला बोलीवर और राष्ट्रपति हैं निकोलस मादुरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 में किस देश का मागुरेले लेजर दुनिया का सबसे शक्तिशाली लेजर बना? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी रोमानिया। रोमानिया में मागुरेले लेजर दुनिया का सबसे शक्तिशाली लेजर बना। रोमानिया के बुखारेस्ट के पास मागुरेले में लेजर ने उच्चतम शक्ति 10 पेटावाट तक पहुंचा और मैगुरेले लेजर जो है वो यूरोपीय ई एल आई परियोजना का हिस्सा है। रोमानिया की अगर हम बात करें तो इसकी राजधानी है बुखारेस्ट, मुद्रा है रोमानियन लियो और राष्ट्रपति हैं क्लाउस लोहानिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस मंत्रालय ने my C G H S I O S app launch किया है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी स्वास्थ्य मंत्रालय। तो अभी हाल ही में स्वास्थ्य मंत्रालय ने my C G H S I O S app launch किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने my C G H S I O S app launch किया। ये ऐप सी जी एच एस लाभार्थियों को उनकी उंगलियों पर आवश्यक स्वास्थ्य सुविधाओं तक सहज पहुंच के साथ सशक्त बनाता है। पहले ये केवल एंड्रॉयड यूजर्स के लिए ही था, लेकिन अब इसका आईओएस वर्जन भी लॉन्च किया कर दिया गया है। सी जी एच एस का पूरा नाम है सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, जिसे हिंदी में बोलते हैं केंद्र सर, सरकार स्वास्थ्य योजना। इस ऐप को केंद्र सरकार स्वास्थ्य योजना के लाभार्थियों के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स स्वास्थ्य रिकॉर्ड, सूचना और संसाधनों तक पहुंच बढ़ाने के लिए डिजाइन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टाटा इंटरनेशनल का नया एमडी किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए राजीव सिंघल। तो अभी हाल ही में टाटा इंटरनेशनल का नया एमडी राजीव सिंघल को नियुक्त किया गया है। टाटा इंटरनेशनल ने राजीव सिंघल को नया प्रबंध निदेशक यानी एमडी नियुक्त किया। उन्होंने आनंद सेन का स्थान लिया है जो 31 मार्च 2024 को सेवानिवृत्त हुए। इससे पहले राजीव सिंघल टाटा इंटरनेशनल में कार्यकारी निदेशक और मुख्य परिचालन अधिकारी थे। टाटा इंटरनेशनल के चेयरमैन की बात करें तो वो हैं Noel N Tata. Next question है, हाल ही में नाटो सामूहिक संधि ने 75 वर्ष पूरे होने पर विशेष समारोह का आयोजन कहां पर किया? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी ब्रुसेल्स में।
नाटो की स्थापना हुई थी 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। नाटो के संस्थापक सदस्यों की संख्या 12 है। वर्तमान में नाटो के सदस्य हैं 32। नाटो की वाशिंगटन संधि के अनुसार अनुच्छेद 5 में कहा गया है कि संगठन के किसी भी सदस्य पर हमले का सामूहिक जवाब दिया जाएगा। इस अनुच्छेद का उपयोग अब तक केवल एक बार किया गया है, जब 2001 में अमेरिका पर अलकायदा ने हमले किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अंधता निवारण सप्ताह कब मनाया गया? सही आंसर है ऑप्शन ए, 1 अप्रैल से लेकर 7 अप्रैल तक। भारत सरकार ने 1 अप्रैल से लेकर 7 अप्रैल को अंधापन निवारण सप्ताह घोषित किया है, जिसका उद्देश्य है हमारी आंखों की देखभाल के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करना और आंखों की बीमारियों को रोकने के लिए नियमित आंखों की जांच कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नाटो रूस के साथ युद्ध में यूक्रेन का समर्थन करने के लिए कितने अरब यूरो का फंड तैयार कर रहा है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, 100 अरब यूरो। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो रूस के साथ युद्ध में यूक्रेन का समर्थन करने के लिए 5 साल के लिए 100 अरब यूरो का फंड तैयार कर रहा है। और नाटो के महासचिव हैं जेंस स्टोल्टेनबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एएसआई परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड्स से प्रमाणित होने वाली पहली भारतीय एल्यूमिनियम कंपनी कौन सी है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, बाल्को कंपनी। छत्तीसगढ़ स्थित Bharat aluminium company limited Balco ने aluminium stewardship initiative performance standards V three certification हासिल किया है और यह सर्टिफिकेशन हासिल करने वाली बाल्को पहली भारतीय कंपनी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन के नए सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, संतोष कुमार झा। उन्नीस सौ बानवे बैच के भारतीय रेलवे यातायात सेवा अधिकारी संतोष कुमार झा ने कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक की भूमिका संभाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर्स के 33वें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है? सही आंसर है option B, J S Sidana. Lieutenant general J S Sidana ने इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर्स के 33वें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया। वे मध्य कमान मुख्यालय के ईएमई के मास्टर जनरल रहे हैं और उन्होंने आर्मी बेस वर्कशॉप और ईएमई सेंटर की कमान संभाली है। Static Gk को देखें तो नगर पालिका का सदस्य होने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होती है? 21 वर्ष।
भारत के किस प्रधानमंत्री की आयु सबसे अधिक थी? मोरारजी देसाई की। कैबिनेट मंत्रियों की शपथ ग्रहण किस अनुसूची में वर्णित है? तीसरी अनुसूची में। भारत का संविधान कब अंगीकृत किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। केंद्र और राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का वितरण किस अनुसूची में है? सातवीं अनुसूची में। लोकसभा का प्रमुख कौन होता है? लोकसभा स्पीकर। राज्य में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है? अनुच्छेद 50। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद 326। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? वी वी गिरी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक। नागालैंड राज्य की स्थापना कब हुई थी? 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा क्या जोड़ा गया था? संपत्ति का अधिकार अनुच्छेद 301 के तहत विधिक अधिकार। अनुच्छेद 170 के अनुसार विधानसभा में सीटों की संख्या कितनी हो सकती है? अधिकतम 500। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यक समुदाय के हितों की रक्षा के लिए है? अनुच्छेद 29। किस राज्य में आज तक राष्ट्रपति शासन नहीं लागू हुआ? छत्तीसगढ़ व तेलंगाना राज्य में। पिछली वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में दोस्ती 16 अभ्यास कहां पर किया गया? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी मालदीव। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संघ विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर इस क्वेश्चन का आप लोगों को कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।